क्या आपको भी भूख नहीं लगती है और आपको भूख नहीं लगती है तो आपका वजन भी कम होने लगता है यानि कि शरीर जो है दुबला पतला हो जाता है और कमजोरी आना स्टार्ट हो जाती है तो ऐसे में आप क्या करें आपको आज हम घरेलून उसका बताएंगे इसक आपके वजन को भी इंक्रीज करेगा घरेलू नुस्खा दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर पहली बार आयो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा साथी वीडियो को लाइक करें और अगर आप ल पाला कहा है हमें लेना है एक ग्लास पानी तो पानी को हमने ले लिया है साथी समें हम कुछ और चीजे लेंगे लेंगे ले ल nove दिया प्र चाल नumक चाहें आप डेली वाला ले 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 जो आपके घर में है जो आपके पास है बस आप वो ले लीजिए तो चलिए अब इस नुष्खे को बनाना स्टार्ट करते हैं तो हमें इन सारी चीजों की कितनी quantity लेनी हैं तो लगबग एक चमच के करीब हम इसमें जीरा ले लेते हैं और इसमें ले लेते हैं थोड़ी सी हल्दी ये देखिए और इसके बाद हम लेंगे इसमें काला नमक, स्वाद अनुसार जैसा आप खाते हैं और इन चीजों को हम इस तिकल करके बता रही हूं तो देखिए जीरा थोड़ा सा रह गया है पिसने को आप इसको अच्छे से सिल्वट्टे पे डालके अच्छे से पीज पीजिएगा तो हमने जो पानी लिया था एक गिलास उसमें हम इस सारी पॉर्डर को बना लेंगे जो हमने तैयार किया है पी और आदे नीबू का सारा रस इसमें हम एक गिलास जो हमने तैयार किया है इसमें मिला लेंगे उसको मिला लेते हैं अच्छे से और गोलेंगे इसका इस्तिमाल कैसे करना है आपको वो भी हम आपको बताएंगे आप सबसे पहले तो हम जो है इस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा नुस्खा बन के तयार है जो आपकी भूग को भी बढ़ाएगा और साथ इसाथ आप जो खाएंगे वो भी आपके शरीर को लगेगा वजन भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा तो इसको आपको सुभा में लेना है और दिन में एक बार और लेना है यानि के दिन में दो बार आप इसका सेवन करें कुछ दिन करके देखें आप मेरे कहने से आपकी जो है भूग भी बढ़ेगी और बजन भी बढ़ना शुरू हो जाएगा वीडियो कैसा लगा आपको हमें जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा अपने दोस्तों में शियर करें